नमस्कार आप सबका मदू की रिसोई में स्वागत है आधम मदू की रिसोई में तिमाची धाम में बनने वाली किश्मिश की मिठ्री बनाने जा रहे हैं मिठ्री में लगने वाली स्मागरी है 200 ग्राम चीनी कुछ टुकडे गरी के यानि सुखे नालिल के एक चम्मज मगर्च आदा चम्मज मोटी सौफ साथ से आठ बदम स्लाइस किये हुए 25 ग्राम किश्मिश एक चम्मज बड़ा चम्मज देसी गी और चुटकी बर खाने वाला लाल रंग सबसे पहले हमने गया सौन करनी है गया सौन कर दिया है पतीला रख दिया है उसमें हमने देसी गी डाल देंगे देसी गी को गर्म होने देना है गी गरम हो चुका है उसमें हमने गरी के टोड़े डाल देने हैं वाले कटेत वदाम स्ट्राइस के वे किश्मिश आज को मत्यम कर देंगे और जब तक किसमे स्पूल नी जाती है तब तक हमने इसको रोस्ट करना है किसमे स्पूल ही है यानि रोस्ट हो चुके है अब क्यास बंद कर देंगे गया सोन करनी है और आज बुक्ल कम रखनी है गीर गरम है उसी घी में हमने स्पूल डाल देंगे ती सेकंड के लिए हम भूनेंगे ती सेकंड हो चुके है उसमें हमने चीनी डाल देना है और अधी कटोरी हमने पानी डाल देना है आज को प्रेज कर देंगे और एक उबाला आने तक हमने चीनी को बुलने तक हमने पकाना है जासनी को आज को अधी आज को सब्सक्राइब और अधी जाए तक हमने तक हमने चीनी भी पिगल गई है आज को हमने कम कर लेना है और उसमें हमने चुक्ति भर ठाने वाला लंडा रेंगे लाल वाला प्राइब रोस्ट किया हुआ जो प्राइब फूर्स है उसको भी डाल देंगे एक नट तक हमने चासनी में पकाना है साथ में बगज भी डाल देंगे आज कम रखनी है एक मिट हो गया है नेवे को पकड़ पकते हुए ग्यास बंद कर देंगे और मिटडी को हमने सर्फ करना है माचली धाम में बनने वाली किश्मिस की मिट्री यानि दाक की मिट्री बनके त्यार है इसे धाम में चावल के साथ खाया जाता है और यदि मेरी रेस्टी पसंद आई हो तो इसे लाइक शियर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दवाना भी न भूले ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक पहले पहुंच सके धन्यवाद